मौगंच थाना छेत्र के पटेरा गाउं में रहने वाले प्रमोद पटेल की दो वर्षिय बच्ची घर के सामने से खेलते समय अचानक गायग हो गई परीजन्गों के काफी तलाश करने के बाद उसका कहीं पता न चल सका तब परीजनों ने गुमशुदगी की रिपोर्ट मौगंस्थाना छेत्र में दर्च कराई रिपोर्ट के बाद सक्री हुई पुलिस जब दो वर्षिय बच्ची यांची पटेल की तलाश जारी की तो उसको लाश घर के बगल में बने हुए एक मकान में मिली प्रथम द्रिष्टी पुलिस हाथसा नहीं बलकि हत्या मान रही है पर पी-एम रिपोर्ट के बाद ही इसका खुलासा हो सकेगा पुलिस घटना की बारीगी से जाच में जुटी है प्रथम द्रिष्टिया सौ देखने से लगा कि ये मुह दवा कर हत्या की गई जी मामला किया था इसमें मामला ये था कि सुबह उसके लड़की आंसी जो है उसके पिता ने आ के रिपोर्ट किया था कि उसकी वच्ची घर से कहीं चली गई है उसके वाद उसका गुमिनसान और अपराद दर्ज किया गया था और जब यहां पर ढूंडने आए थे तो बच्ची नहीं मिली थी चाले तीन वजे सूचना मिली कि वो पुराने घर के एक कमरे में उसका सव मिला है जिसके जांच के लिए पहुँचे और देखे सव को कल सव का पीम भी करवाया गया जिसकी पीम रिपोर्ड भी प्राप्त हुई जिसमें पाया गाए कि मुह दबा के उसकी हत्या की गई अभी तक कोई खुलासा तो नहीं होगा नहीं अभी विवेचना जारी है झाल